आपकी गहीसेमपागभ में जो भाजी आती है उसमें से ऐसी ही एक बहुत अच्छी भाजी है टमाटर अब आजकल जो टमाटर आरहा है वो काम अन fällt आएं आज जो है न बड़ा बड़ा टमाटर आया है और वो बहुत कड़ग भी होता है और उसमें टेस्ट भी नहीं, ये तमाटर किसी काम करें आप तमाटर नाम देखकर कुछ खा रहे हैं तो ठीक है, वरना उसमें तमाटर का कोई भी गोन धर्म नहीं जो देशी तमाटर आता है देशी तमाटर आप सब समझ нашем जो देशी इंको टमाटर का सूप दीना चाहिए जीनकों भी डाइविचीज है उनको टमाटर काट के सलाथ की रूपåरूप में खाना चाहिए जितना ज्यादा टमाटर आप खाएंगे उतनी जल्दी डाइबिशीज कम होगा लेकिन टमाटर वही हो जो मैं आपसे कह रहा हूँ देशी टमाटर जवारी टमाटर मिलता नहीं है आप थोड़ा धूड़ेगे तो मिलता है मेहना मिलता है देर से मिलता है और आप शेतकरी के स अच्छा ना हो लेकिन कॉलिटी अच्छी हो ऐसा टमाटर देशी है तो आप मोले भाजी पराला वाले को भो फो शेतकरी वो बोलेगभा सिर्ट करिने उसका वीज लघाए जीज यूपर करेगा तो आपको घलेगा नहीं तो आपके पास तोड़ी शेती है तो आप इसमें देशी टमाटर जरूद लगाई इस देशी टमाटर का बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा उपयोग है जिन बच्चों को बच्च्पन में चश्मा लग दिया आँखों में उम्र तो कम है लेकिन आखों की रोशनी कम हो गई है उन सबी को टमाटर में काली मिर्च मिला कर सब्सक्राइब काटिए कच्छा और उसमें काली मिर्च का पाउडर डालके रोज एक प्लेट बरके सुबह सुबह खिलाईए चार महिने अगर लगातार खिला दिया तो आँखों का चश्मा उतर जाए बहुत आलिए खाली तमाटर काली मिर्च उसके ऊपर डालकर कच्छा त पर पीस काटकर देशी तमाटर के एक प्लेट बरके प्लेट बरने से मतलब मेरा है कि खाने के वाद उनका प्लेट बर जया बच्छों 15 साल से कम उम्र के जितने भी बच्छों को चश्में चड़े हैं आखों पर अगर तमाटर और काली मिर्च नियमित रूप से चार महिने सिलाद है तो उनके चश्मों कर जाएं इसी तमाटर का एक और अच्छा सदूपयोग है कई वार चोटे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको मैं अक्सर देखता हूँ डेली का डेली संडास ने होते एक दिन बाद दो दिन बाद तीन दिन बाद कई वार ऐसे बच्छे मिरपा सिल आज के लिए आते हैं उनको खाली तमाटर देशी तमाटर का रस देना शुरू कर देजे जूस देना शुरू कर देजे सूप देना शुरू कर देजे तो रोज का रोज उनका कोट सास होने लगेगा बराबर समय से उनको संडास होने लगे यह तमाटर रक्त वर्धत है रक रक्त की मात्रा कम हो गई हो तो रक्त बढ़ाता है रक्त का शोधन भी कर देता है रक्त में अगर ट्राइग लिस्राइट बहुत जादा बढ़ा हुआ हो नियमित रूप से आप कच्छे ट्माटर खालें चार महिने के बाद और उसके बाद आपका लिपिट प्रोफाइल चे करें हैं देखिए प्रकरती का कुछ नियम है उसमें से एक नियम हमेशा ध्यान रखिए कि वरक्ष को जब तक स्वयं फल की जरूरत है तब तक वो उसको पकड़ कर रखता है जिस तिन उसकी जरूरत पूरी हो जाती है वो खुद छोड़ देता फिर वो आपके काम का हो जा और हरे पक्तों के साथ फल जो हरे रंके हैं वो दोनों मदद करते हैं भोजन बनाने और प्योड को भोजन की सप्लाई होती है जब तक प्योड को भोजन की जरूरत है तब तक उसके उपर फल हरे रंके रहते हैं जिस दिन प्योड को वो भोजन की कमी नहीं रहती जरूरत नहीं रहती वैसे ही वो टमाटर लाल हो जाता है आम पीला हो जाता है और दूसरे फल के रंग बदल जाते हैं और पट से पेड़ उसको छोड़ बेता है फिर वो आपकी काम का हो जाता है तो जब तक वो ब्रक्ष के काम का है तब तक मत तोड़िए जिस दिन वो उसके काम का तो तमाटर को वरक्ष तभी छोड़ेगा जब लाल मेंका वो हो जाएगा इसलिए तमाटर का माने ही है लाज तमाटर कर दो प्रॉब दो